मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी जोटिरादित्यसिंदिया जी चंदर सेखर जी ITU की सेक्रेटरी जनरल विविन्द देशों के मंत्रीगाण भारत के विन्द विन्द राज्यों से आयो हुए सब मंत्रीगाण इंडिस्ट्री लीडर्स, टेलीकॉम एक्सपर्ट्स, स्टार्ट अप्स की दुनिया के मेरे प्रियन नवजवान, देश दुनिया से आये अन्य महानुभाव, देवी और सज्यनौ इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस में देश और दुनिया के आप सभी साथियों का बहुत बहुत अभिरंदन, मैं इंटरनेशनल तेलिकॉम्यूनियन, आई टी यू के साथियों का भी बिशेश स्वागत करता हूँ आपने डव्लू टी ऐसे के लिए पहली बार भारत चुना है मैं आपका आभारी भी हूँ और आपकी सरहना भी करता हूँ साथियों आज भारत टेलिकॉम और उससे जूड़ी टेक्नलोजी के मामले में दुनिया के सबसे हैपनिंग देशों में से एक है भारत जहां 120 करोड यहने 1200 मिलियन मोबाइल फोन यूजर्स है भारत जहां 95 करोड याने 950 मिलियन इंटरनेस्ट यूजर्स है भारत जहां दुनिया का 40 परसंट से अधिक का रियल टाइम डिजिटल ट्रांजेक्शन होता है भारत जिसने डिजिटल कनेक्टिविटी को लास माइल डिलिवरी का एफेक्टिव टूल बना कर दिखाया है वहां ग्लोबल टेली कॉम्मिनिकेशन के स्टैंडर्ड और फ्यूचर पर चर्चा ग्लोबल गूर का भी माध्यम बनेगी है मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना है देता हूँ फ्रेंड्स डब्लू टी ऐसे और इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस का एक साथ होना भी बहुत महत्वपूर है डब्लू टी ऐसे का लक्ष ग्लोबल स्टैंडर्ड पर काम कर रहा है वहीं इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस की बड़ी भूमे का सर्विसिस के साथ जूड़ी हुई है इसलिए आज का ये आयोजन स्टैंडर्ड और सर्विसिस दोनों को एक ही मंच पर ले आया है आज भारत क्वालिटी सर्विस पर बहुत जाजा फोकस कर रहा है हम अपने स्टैंडर्ड पर भी विशेश बल दे रहे हैं ऐसे मैं डब्लूटी ऐसे का अनुभव भारत को एक नई उर्जा देने वाला होगा साथिवों डब्लूटी ऐसे पूरी दुनिया को कंसेंसस की जरिये एंपावर करने की बात करता है इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस पूरी दुनिया को कनेक्टिविटी के जरिये ससक्ता करने की बात करती है यानि इस इवेंट में कंसेंसस और कनेक्टिविटी भी एक साथ जुड़ी है आप जानते हैं कि आज की कॉंफ्लिक्ट से भरी दुनिया के लिए इन दोनों का होना कितना जरूरी है भारत हजारों वर्षों से वसुधेव कुटमकम के हमें अमर संदेश को जीता रहा है हमें जी ट्वेंटी का नेत्रूद करने का आउसर मिला तब भी हमने वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर का ही संदेश दिया भारत दुनिया को कांफ्लिक्स से बहार निकाल कर कनेक करने में ही जुटा है प्राचिन सिल्क रूट से लेकर आज के टेक्नलोजी रूट तक भारत का हमेशा एक ही मिशन रहा है दुनिया को कनेक करना और प्रगति के नई रास्ते खोलना ऐसे में WTSA और IMC की ये साज़दारी भी एक प्रेरक और शांदार मेस्ज है जब लोकल और ग्लोबल का मेल होता है तब न केवल एक देश बलकि पुरी दुनिया को इसका लाब मिलता है और यही हमारा लक्ष है फ्रेंट 21 सदी में भारत की मोबाइल और टेलिको म्यात्रा पूरे विश्व के लिए स्टडी का विश्व है दुनिया में मोबाइल और टेलिकोम को एक सुभीधा के रुप में देखा गया लेकिन भारत का मोडल कुछ अलग रहा है भारत में हमने टेलिकोम को सिर्फ कनेक्टिविटी का नहीं बलकि इक्वीटी और ऑपर्टूनिटी का माध्यम बनाया इमाध्यम आजगाओं और शहर अमीर और गरीब के बीशवी दूरी को मिटाने में मदद कर रहा है मुझे याद है जब मैं दस साल पहले डिजिटल इंडिया का विजन देश के सामने रख रहा था तो मैंने कहां था कि हम टुकुड़ा में नहीं बलकि होलिस्टीक एप्रोच के साथ चलना होगा तब हमने डिजिटल इंडिया के चार पीलर्स की पहचान की थी पहला डिवाइस की कीमत कम होनी चाहिए दूसरा डिजिटल कनेक्टिविटी देश के कोने कोने तक पहुँचे तीसरा डेटा सब की पहुँच में होना है और चोथा डिजिटल फस्त ही हमारा लक्ष होना चाहिए हमने इंग चार पिलर्स पर एक साथ काम करना शुरू किया और हमें इसके नतीजे भी मिले फ्रेंट हमारे हां फोन तब तक सस्ते नहीं हो सकते थे जब तक हम भारत में ही उनको मैनुफेक्टरर न करते हैं ट्वेंटी फोर्टीन में भारत में सिर्फ टू मोबाइल मैनुफेक्टरिंग युनिट थी आज टू हंड्रेट से ज्यादा है पहले हम ज्यादातर फोन भार से इंपोर्ट करते थे आज हम पहले से छे गुना ज्यादा मोबाइल फोन भारत में बना रहे हैं हमारी पहचान एक मोबाइल एक्सपोर्टर देश की है और हम इतने पर ही नहीं रुके हैं अब हम चिप से लेकर फिनिश प्रोड़क्तर दुनिया को एक कम्प्लीट मेडी इंडिया फोन देने में जुटे हैं हम भारत में सेमिकंडक्टर एको सिस्टम पर भी बहुत बड़ा इंवेस्टमेंट कर रहे हैं फ्रेंड्स कनेक्टिविटी के पीलर पर काम करते हुए भारत में हमने ये सुनिश्चित किया कि हर गर कनेक्ट हो हमने देश के कोने कोने में मोबैल टावर का एक ससक्त नेटवर्क बनाया जो हमारे ट्राइबल एलियाज हैं हिली एरियाज हैं बॉडर एरियाज हैं वहां बहुत कम समय में ही हजारों मोबैल टावर लगाए गए हमने रेल्वे स्टेशन्स और दूसरे पब्लिक प्लेसेज पर वाइफाई की सुविधा दी हमने अपने अंडमान निकोबार और लक्स विप जैसे आइलेंड को अंडर सी केबल्स के मादम से कनेक्ट किया भारत ने सिर्फ दस साल में जितना अप्टिकल फाइबर बिशाया है उसकी लंबाई धर्ती और चंद्रमा के बीच की दूरी से भी आठ गुना है मैं भारत की स्पीड का आपको एक उधान देता हूँ दो साल पहले मोबाईल कॉंग्रेस में ही हमने 5G लौंच किया था आज भारत का करीब करीब हर जीला 5G सर्विस से जुड़ चुका है आज भारत दुनिया का दूसरा बड़ा 5G मार्केट बन चुका है और अब हम 6G टेकनोलोजी पर भी तेजी से काम कर रहे है साथियों भारत ने टेलिकॉम सेक्टर में जो रिफॉर्म किये जो इनोवेशन किये वो अकल्पनिया है अभूत पूर्वा है इसे डेटा की कीमत बहुत कम हुई आज भारत में इंटरनेट डेटा की कीमत लगभग 12 सेंट प्रती जीवी है जबकि दुनिया के कितने ही देशों में एक जीवी डेटा इससे दस गुना से बीस गुना ज्यादा मेंगा है हम भारतिय आज हर महिने आउस्ततन करीब 30 जीवी डेटा कंजियूम करते हैं साथियों इन सारे प्रयासों को हमारे चौथे पिलर यानि डिजिटल फस्की भावना से नई स्केल पर पहुंचाया है भारत ने डिजिटल टेकनोलोजी को डेमोकरटाइज किया भारत ने डिजिटल प्रेटफॉर्म बनाए और इस प्रेटफॉर्म पर हुए इनोवेशन ने लाखों नए आउसर पैदा किये जन्धन आधार और मोबाइल की जैम ट्रिनिटी कितने ही नए इनोवेशन का आधार बनी है यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेश यूपी आई ने कितनी ही नई कॉम्पनियों को नए मोके दिये हैं अब आजकल ओएंडिसी की भी ऐसी ही चर्चा हो रही है ओएंडिसी से भी डिजिटल कॉमर्स में नई क्रांति आने वाली हैं हमने कोरोना के दोरान भी देखा है कि कैसे हमारे डिजिटल प्लेटफर्म्स ने हर काम आसान किया है जरुरत मंदों तक पैसा बेजना हो कोरोना से निपटने में जुटे कर्मचारियों तक रियल टाइम गाइडलाइज बेजनी हो वेक्सिनेशन का प्रोसेस स्ट्रिम्लाइन करना हो वेक्सिन का डिजिटल सर्टिपिकेट देना हो भारत में सब कुछ बहुत स्मिद्ध स्मूटली हुआ आज भारत के पास एक ऐसा डिजिटल बुके हैं जो दुनिया में वेलफेर स्किम्स को एक नई उंचाई दे सकता है इसलिए जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के दोरान भी भारत ने डिजिटल पब्लिक इंफ्रासेक्टर पर बल दिया और आज मैं फिर दोरा हूंगा भारत को डिपी आई से सम्मंदितर अनुभव और जानकारी सभी देशों के साथ शेयर करने में खुशी होगी साथियों यहां डब्ल्यू टी ऐसे में नेटवर्क अब विमेन इनिशेटिव पर भी चर्चा होनी है यह बहुत ही इंपोर्टन विशह है भारत विमेन लेट डेवलेपेंट को लेकर बहुत ही गंबीरता से काम कर रहा है जी ट्वेंटी प्रसेजन्सी के दोरान भी हमने अपने इस कमिट्मेंट को आगे बढ़ाया टेक्नोलोजी सेक्टर को इंक्लूजीव बनाना टेक्नोलोजी प्रेटफोर्म से महिलाओं को एमपावर करना भारत इस लक्ष को लेकर चल रहा है आपने देखा है कि हमारे स्पेस पीशन्स में हमारी वीमेन साइन्टिस का कितना बड़ा रोल है हमारे स्टार्ट अफ में वीमेन को फाउंडर के संख्या लगातार बढ़ रही है आज भारत की स्टेम एजुकेशन में 40 परसंट से अधिक हिस्सेदारी हमारी बेटियों की है भारत आज टेकनोलोजी लीडर्शिप में महिलाओं के लिए जादा से जादा अउसर बना रही है आपने सरकार के नमो ड्रोन दीदी कारकंग के बारे में जरूर सुनाब होगा यह खेती में ड्रोन क्रांति को बढ़ावा देने वाला कारकंग है इस अभियान को भारत के गावों की महिलाएं लीड कर रही है डिजिटल बैंकिंग डिजिटल पेमेंट्स को गरगर पहुंचाने के लिए भी हमने बैंक सकी प्रोग्रेम चलाया यानि महिलाओं ने डिजिटल एवर्नेस प्रोग्राम को भी लीड किया हमारे प्राइमरी हिल्थ केर मैटनिटी और चाइल्ड केर में भी आशां और आंगनवाडी वर्कर्स का बहुत बड़ा रोल है आज ये वर्कर्स टैप्स और एप्स के माध्यम से इस पूरे काम को ट्रैक करती हैं महिलाओं के लिए हम महिला ये हाट कारकम भी चला रहे हैं ये विमेन एंट्रेप्रेनर्शिप के लिए एक ओनलाइन मार्केटिंग प्रेट्फॉर्म है यानि आज गाओं गाओं में भारत की महिलाए ऐसी टेकनोलोजी पर काम कर रहे हैं जो अकल्पनिया है आने वाले समय में हम इसका दाइरा और बढ़ाने वाले हैं मैं उस भारत की कल्पना कर रहा हूं जहां हर बेटी एक टेक लीडर हो फ्रेंड्स भारत ने अपनी जी ट्वेंटी प्रेसिजिंसी के दोरान एक गंबीर विशे दुनिया के सामने रखा था इस विशे को मैं WTSA जैसे ग्लोबल प्रेट्फरम के सामने भी रखना चाहता हूं यह विशे हैं डिजिटल टेकनोलोजी के ग्लोबल फ्रेमवर्क का ग्लोबल गाइड्लाइंस का अब समय आ गया है कि ग्लोबल इंस्टिटूशन्स को ग्लोबल गवर्नेंस के लिए इसके महत्व को स्विकार ना होगा टेकनोलोजी के लिए वैस्फिक्स तर पर डूज और डॉन्ट्स बनाने होंगे आज जितने भी डिजिटल टूल्स और एप्लिकेशन्स हैं वो बंधनों से परे हैं किसी भी देश की बाउंडरी से परे हैं इसलिए कोई भी देश अकेले साइबर थ्रेट से अपने नागरिकों के रक्षान नहीं कर सकता इसके लिए हमें मिलकर काम करना होगा ग्लोबल संस्थाओं को आगे बढ़कर जिम्मेदारी उठानी होगी हम जानते हैं हमारा अनुपर जैसे हमने एविएशन सेक्टर के लिए एक ग्लोबल रूल्स और डेगुलेशन का फ्रेमवर्ग बनाया है वैसे ही फ्रेमवर्ग की दुरत डिजिटल वर्ल्ड को भी है और इसके लिए डब्ल्यूटी ऐसे को और अधिक सकृतिया से काम करना होगा मैं डेब्ल्यूटी ऐसे से जुड़े हर सदस्य को से कहूंगा कि वो इस दिशा में सोचे कि कैसे तैली कम्यूकेशन को सभी के लिए सेब बनाया जाए इस इंटरकनेक्टेड दुनिया में सिक्यूरिटी किसी भी तरह से आफ्टर थॉट नहीं हो सकती भारत के डेटा प्रोटेक्शन एक्ट और नेशनल साइबर सिकृरिटी स्ट्रेटेजी एक सेफ डिजिटल इको सिस्टिम बनाने के प्रती हमारे कमिटमेंट को दिखाते हैं वे इसेंबली के सदस्यों से कहूंगा आप ऐसे स्टांडर्स बनाएं जो इंक्लुजिव हो शिक्योर हो और भविश के हर चैलेंज के लिए एडप्टेबल हो आप ethical AI और data privacy के ऐसे global standards बनाएं जो अलग-अलग देशों की diversity कापी सम्मान करें साथियों यह बहुत जरूरी है कि आज के इस टेक्नलोजी का revolution में हम टेक्नलोजी को human-centric dimension देने का निरंतर प्यास करें हम पर यह जिम्बेदारी है कि यह revolution responsible और sustainable हो आज हम जो भी standard set करेंगे उससे हमारे भविश्क की दिशा पैह होगे इसलिए security dignity और equity के principles हमारी चर्चा के कैंदर में होने चाहिए हमारा मकसद होना चाहिए कि कोई देश कोई region और कोई community इस digital यूग में पीशे न रह जाए हमें सुनिश्चित करना होगा हमारा भविश्य टेक्निकली स्ट्रॉंग भी हो और एथिकली साउंड भी हो हमारे भविश्य में इनोवेशन भी हो इंक्लूजन भी हो साथियों डेवली टी ऐसे की सभलता के लिए मेरी शुब कामना है आपके साथ है मेरा सपोर्ट आपके साथ है आप सब को मेरी बहुत-बहुत शुब कामना है बहुत-बहुत धन्यवाद झाल